तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको और आपके परिवार को दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। तो हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। ये जो वीडियो है खास उन लोगों के लिए है जो सिर्फ इंडिकेटर की बेस पे Trading करना चाहते हैं। भले उनको अगर बिगिनर भी है, Price Action नहीं समझता है, या तो उनको Stock Market का यस भी नहीं आता है और Trading में कुछ भी पता नहीं है, तो भी इस तरीके से मैं जो आपको इंडिकेटर देने वाला हूँ, इस तरीके से जो टेक्निक मैं आपको बताने वाला हूँ, एक्चुअल में मैं आपको बता देता हूँ, ये जो सेटअप है इसको आपको देने के लिए लोग लाखों रुपए चार्ज करते हैं और आप भी जो है तो इसको नॉलेज ना होने की वजह से वो खरीद भी लेते हैं, लेकिन मैं आपको ये फ्री में दे रहा हूँ। फिर से मैं कहना चाहता हूँ कि आपको जो है तो Trading करनी है और इसको अपना करियर बनाना है तो आपको किसी भी काम में, सिर्फ इसी में ही नहीं, आपको किसी भी काम में जो है तो डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है। तो डिसिप्लिन होना है मतलब करना ही क्या है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपको जो मैं सेटअप बताने वाला हूँ सिर्फ वो सेटअप फॉर्म होने का, यानी वो सेटअप बनने का सिर्फ आपको पेशेंटली वेट करना है। आप ट्रेड में तभी इंटर करेंगे जब वो सेटअप बन जाएगा। अब ऐसा है क्या कि मैं कोई मैजिकल सेटअप देने वाला हूँ जो 100% यहाँ पर काम करेगा? तो Trading में और Stock Market में 100% कुछ भी नहीं होता है। आपको उसके अलावा जो है तो साइकोलॉजी का भी आपको ध्यान देना पड़ता है। आपकी अगर साइकोलॉजी ठीक नहीं है, यानी कि Trading साइकोलॉजी बोल रहा हूँ मैं, उसके बाद में जो है रिस्क मैनेजमेंट है, लॉट साइजिंग है और भी बहुत सारी चीज़ें जिसको आपको आना ज़रूरी है। तो आपने क्या करना है, वीडियो को तो जो है तो आप सीधा आपने एंड तक देखना है। So without wasting any time let's begin. तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ जो पेमा है तो उसमें और जो मूविंग एवरेज है तो उसमें क्या डिफरेंस होता है। ये जो मूविंग एवरेज होता है, जो इसमें आप SMA होगा या तो आपका जो है तो MA होगा, यानी कि सिंपल मूविंग एवरेज होगा, या तो आपका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होगा EMA। तो ये जो है तो इसका एडवांस एक लेवल का इसका एक नेक्स्ट स्टेप है जो इसको हम पेमा बोलते हैं। तो पेमा यानी पिवोट एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ये इसका फुल फॉर्म है। तो ये इसका एक नेक्स्ट स्टेप है। तो इसके बाद में अगर देखेंगे तो इसमें हम बेसिक डिफरेंस क्या होता है वो अब हम देखते हैं। तो अब सिंपल अगर देखेंगे तो मान लो यहाँ पर जो है तो ये आपका EMA या तो आपका समझो moving average, simple moving average या तो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ये आप मान सकते हैं। और यहाँ पर जो है तो ये हो जाएगा आपका पेमा। तो ये दोनों में डिफरेंस क्या है ये मैं आपको पहले बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिकल चार्ट के ऊपर भी लेके जाऊँगा। तो यहाँ पे अगर देखते हैं इन दोनों में क्या डिफरेंस है, तो EMA में जो होता है तो सिर्फ एक ही लाइन होती है, इस तरह से वो चलते रहती है इस तरह से। तो इसमें देखेंगे तो ये फिर EMA हुआ, तो इसमें कौन से कौन से होते हैं, तो उसकी वैल्यू क्या होती है उसको आप चेंज भी कर सकते हैं। 20 होता है या तो 5 होता है या तो 50 मूविंग एवरेज होता है, ये होते हैं। और उसके बाद में प्राइस जो है तो इस तरह से जो है तो वो चलते रहता है, यानी कि अप ट्रेंड में जो है तो यहाँ से सपोर्ट लेता है। लेकिन इसमें दिक्कत क्या है ये मैं बता देता हूँ। यहाँ पर जो है तो आपको सिर्फ EMA की एक जो लाइन है उसमें क्या होता है कि प्राइस में जो है तो स्ट्रेंथ है कि नहीं ये पता नहीं चलता, यानी कि प्राइस तो ठीक है इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है, लेकिन इसमें जो है तो स्ट्रेंथ है कि नहीं वो पता नहीं चलता है। तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं पेमा का। कैसे ये मैं आपको बता देता हूँ। पेमा में क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर आपको सिर्फ सिंगल लाइन दिखाई देगी, तो पेमा में वैसा नहीं होता है। पेमा में क्या होता है कि तीन लाइन होती है इस तरह से, इस तरह से तीन लाइन होती है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो इस तरह से तीन लाइन होती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि आपको प्राइस में जो है तो वो स्ट्रेंथ है या नहीं, मतलब प्राइस जो है तो इस तरह से अगर ट्रेड कर रहा है तो यहाँ से जो है तो वो ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा ये कैसे आपको पता चलेगा। तो उसकी वजह से आप जो ये तीनों लाइन होती है इनको देखकर आप समझ सकते हैं कि इसमें स्ट्रेंथ है या नहीं है। क्या ये जो है तो ये यहाँ से ऊपर जाएगा या तो यहाँ से जो है तो वो रिवर्स हो जाएगा। ये बेसिक डिफरेंस होता है। अब मैं इसके बाद में जो है तो पेमा को कैसे प्लॉट करना है चार्ट पर और उसके बाद में उसकी वैल्यू कैसे सेट करनी है ये मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पर जो Trading व्यू का जो चार्टिंग प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर इंडिकेटर सेक्शन में जाना है और यहाँ पर जो है तो पेमा टाइप करना है। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये माई स्क्रिप्ट में जो है तो ये जो मैंने कोड किया हुआ है, यानी मेरे रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैंने कोड किया हुआ है, लेकिन आपके लिए जो है तो यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर फ्री के भी अवेलेबल है। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। सेटिंग में बता देता हूँ क्या क्या रखना है, उसके बाद में उसको सेम सेटिंग करना है, बाकी तो वो उसका जो इंटरफेस है वो सेम रहेगा। तो यहाँ पर आपने इसको ये करना है, प्लॉट करना है चार्ट पर। अब इसके सेटिंग में जाना है आपने। सेटिंग में जाने के बाद में जो है तो यहाँ पर देखेंगे तो 21 करना है फर्स्ट में, फिर उसके बाद में 34 करना है और उसके बाद में 55 करना है। और यहाँ पर जो है तो आपके हिसाब से इसके कलर चेंज कर सकते हैं, ये इसको कस्टमाइज कर सकते हैं, वो एडिटेबल है। तो इसको ओके कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर कुछ इस तरह का वो आ जाएगा। लेकिन इसको इस्तेमाल करने के लिए जो है तो आपने लोअर टाइम फ्रेम पे जाना है। लोअर टाइम फ्रेम का मतलब है 2 मिनट या तो 1 मिनट की टाइम फ्रेम पे, ताकि आपको जो है तो ट्रेड में जो है तो वो बिल्कुल क्लैरिटी आ जाएगी। किसी भी ट्रेड में जो है आपको इंटर होने के लिए वो क्लैरिटी आ जाएगी। तो इसके बाद में आपने यहाँ पर टाइम फ्रेम में जो है तो 1 मिनट या तो 2 मिनट करना है। यहाँ पर मैं 1 मिनट कर देता हूँ। अब यहाँ पे अगर देखेंगे आप, ये आपके चार्ट पर जो है तो ये प्लॉट हो चुका है। और यहाँ पे अगर देखेंगे ये कब का चार्ट है, ये 10 नवंबर 2023 का निफ्टी का चार्ट है। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो इससे क्या पता चलता है आपको, मैं ये जो कैंडल स्टिक है तो इसको हाइड कर देता हूँ, तो इससे आपको ठीक से पता चल जाएगा। यहाँ पे अगर देखेंगे, अगर सिर्फ मूविंग एवरेज की सिर्फ एक ही लाइन होती तो आपको ये पता नहीं चलता कि इसमें जो है तो वो स्ट्रेंथ है या नहीं है, क्या ये यहाँ से रिवर्स होगा या तो ऊपर जाएगा, ये आपको क्लैरिटी नहीं थी। लेकिन आपने इसको EMA को सॉरी पेमा को प्लॉट कर दिया तो उसके बाद में देखेंगे यहाँ पर जो है तो ये तीनों लाइन आपको दिखाई दे रही होगी, तो ये एक्सटेंड हो रही है। यहाँ पर अगर देखेंगे इस तरह से जो है तो वो एक्सटेंड हो रही है, मान लो इस तरह से आपको दिखाई देगा, यानी कि यहाँ पर वो क्लोज नज़दीक है तो ये वहाँ से एक्सपेंड हो रही है, जैसा कि यहाँ पर देखेंगे फिर एक्सपेंड हो रही है, समझ रहे हो ना। तो इस तरह से आपको इससे पता चलता है कि प्राइस में जो है तो यहाँ पर स्ट्रेंथ है या नहीं है, हमें बाय करना है या सेल करना है। अब मैं इसको कैंडल स्टिक को लाता हूँ। यहाँ पर मैंने कैंडल स्टिक लाया, यहाँ पर जो है तो आप इंटर कहाँ पर कर सकते थे ये मैं बता देता हूँ। आपने अगर आपको क्लैरिटी नहीं है कि यहाँ पे अगर देखेंगे ये है यहाँ पर जो है तो ये आप यहाँ पर ट्रेड नहीं करेंगे। आपको जब फुल क्लैरिटी आ जाएगी कि प्राइस जो है तो ये मोशन में है, यानी कि ऊपर जाने के इसमें यहाँ पर स्ट्रेंथ आपको पेमा में दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ पर इंटर कर सकते थे। यहाँ पर मिस हो जाता है तो यहाँ पर इंटर कर सकते थे, यहाँ पर इंटर कर सकते थे। लेकिन आपको थोड़ा Price Action का भी पता होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल इसके भरोसे ही रहेंगे। अगर प्राइस जो है तो इसको ब्रेक कर रहा है तो आपने यहाँ पर नहीं लेना है ट्रेड। यहाँ पर पेमा की रिस्पेक्ट करता है तो आप जो है तो लॉन्ग एंट्री यहाँ पर ले सकते हैं। तो इसको ये तो हुआ कि आप ट्रेंड में आपने क्या करना है। अब डाउन ट्रेंड में देखेंगे तो उसी तरह से है।
यहाँ पे अगर देखते हैं तो ये जो क्रॉस ओवर होता है ये वाला, तो इसमें आपको जो है तो वो ट्रेड अपॉर्चुनिटी सबसे बढ़िया होती है। तो आप सिर्फ इसका भी वेट करेंगे इस तरह का सेटअप बनने का, तो भी आपको इसमें प्रॉफिट हो जाएगा। कैसे? तो ये क्रॉस ओवर बना, यानी कि सीधा सा मतलब है कि यहाँ पर जो है तो वो ट्रेंड चेंज हो चुका है। तो अब तक आपका बायस अगर बाय साइड था तो आपने आपका ये जो है तो व्यू जो है तो वो सेल साइड करना है, ये इससे आपको पता चलता है। उसके बाद में जो है तो यहाँ पर फिर क्या कर सकते थे आप, यहाँ पर एंट्री कर सकते थे, यहाँ पर मिस हो जाती है, यहाँ पर कर सकते थे, तो ये होता है। उसके बाद में यहाँ पर अगर देखेंगे यहाँ पर बायस चेंज हो गया है, यानी कि ट्रेंड जो है तो वो रिवर्स हो गया है, तो ये क्रॉस ओवर जो है तो ये हो गया, तो इससे आपको पता चलता है। अब मान लो आपको इतना भी समझ में नहीं आया कि भाई मुझे जो है तो यहाँ पर ट्रेड लेना था, लेकिन आपसे अगर ये जो अपॉर्चुनिटी है ये मिस हो जाती है तो आपके लिए सेकंड अपॉर्चुनिटी ये हो जाएगी। इसी तरह से ये जो मेथड है आप सिर्फ निफ्टी बैंक निफ्टी में नहीं, किसी भी स्टॉक में करेंगे या तो दुनिया के किसी भी मार्केट में जाएंगे, क्रिप्टो में करो, किसी में भी करो, ये जो मेथड है तो आपको वहाँ पर भी दिखाई देगा और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। And that's it guys in this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। और आपने क्या करना है कि आपको इसको जो है तो आपके चार्ट पर प्लॉट करना है और उसके बाद में इसको बैक टेस्ट करना है, ताकि आपको जो है जो मैंने आपको बताया इसके ऊपर आपका कॉन्फिडेंस जो है तो वो बिल्डअप हो जाएगा। तो उसके बाद में आप तभी ट्रेड करना है जब जो मैंने आपको सेटअप बताया वो बनता है तो। और सच में अगर मैं आपको सीधे कहता हूँ, मैं जो हूँ तो मैं इसको कुछ दिनों तक मैंने शुरू शुरू में इस्तेमाल किया था, लेकिन फिलहाल जो है तो मैं सिर्फ मेरे चार्ट पर जो है तो पिवोट पॉइंट और CPR के अलावा मैं कोई भी इंडिकेटर नहीं, मैं वॉल्यूम नहीं, कुछ नहीं, सिंपल इसको मैं Price Action फॉलो करता हूँ और इसके ऊपर मैं ट्रेड करता हूँ। आपको Trading कर में सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है तो यहाँ पर आपको 100 स्ट्रैटेजी के ऊपर फोकस नहीं करना है, ये एक स्ट्रैटेजी पकड़ना है और उसको मास्टर करना है। आप ट्रेड तभी करेंगे वो स्ट्रैटेजी जब उसका सेटअप बन जाएगा। तो आप यहाँ पर आपको यहाँ पर सक्सेसफुल होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। और सच में आप इसको अपना करियर बनाना चाहते हैं और एडवांस लेवल पे जाना चाहते हैं तो Price Action के अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है। और आप भी सीखने के लिए इंटरेस्टेड है तो मैं आपको मेरे कोर्स में welcome करता हूं, जिसका लिंक जो है तो इसमें मैं आपको क्या क्या सिखाता हूं उसकी पूरी डिटेल मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसके ऊपर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। मुझे व्हाट्सएप या तो ईमेल के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने यहाँ तक वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और सब्सक्राइब करना तो आपका हक बनता है।